Good day to all of you. पिछली क्लास में आपने इंसर्ट मेनू, फॉर्मेट मेनू के कुछ ऑप्शन के बारे में सीखा था। आइए अब हम पहले पिछली क्लास का रिवीजन कर लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं सेक्शन ऑप्शन का उपयोग क्यों करते हैं? सेक्शन विकल्प की मदद से आप किसी पैराग्राफ अथवा किसी लाइन के चारों ओर एक बॉक्स में इंसर्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको वह लाइन अथवा पैराग्राफ को सेलेक्ट करना होगा। अगर आप बिना सेलेक्ट किए हुए सेक्शन ऑप्शन का उपयोग करते हैं तो यह नया बॉक्स बन के आ जाएगा, जिसमें आप टाइप भी कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं फुट नोट और एंड नोट में क्या अंतर है? फुट नोट से आप राइटर के पेज के बॉटम में एक नोट बना सकते हैं। अगर आपको महत्वपूर्ण लाइन अथवा कोई वर्ड याद रखना हो तो उसे फुट नोट में भी लगा सकते हैं, जिसे आप डायरेक्टली उपयोग कर सकते हैं, उसे पेज वाइज देख सकते हैं। लेकिन एंड नोट से भी सेम कार्य कर सकते हैं, लेकिन ये आपका डॉक्यूमेंट के सबसे लास्ट के पेज में दिखाई देता है, उसे भी डायरेक्टली उपयोग में कर सकते हैं। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और राइटर की फाइल को बताए गए किसी भी तरीके से ओपन करें। अगर ओपन करने में कोई समस्या हो तो पूछ सकते हैं। आइए जानते हैं आज की क्लास में आप क्या सीखेंगे। आज की क्लास में आप टेबल और टूल मेनू के ऑप्शन के बारे में सीखेंगे, जैसे कि टेबल क्या होता है, टेबल को कैसे इंसर्ट करते हैं, रो एंड कॉलम क्या होती हैं, रो और कॉलम को इंसर्ट कैसे करते हैं, टेबल को डिलीट कैसे करते हैं, मर्ज सेल क्या होता है, स्प्लिट सेल क्या होता है, ऑटो फॉर्मेट का उपयोग क्यों करते हैं, ऑटो फिट का उपयोग क्यों करते हैं, कन्वर्ट का उपयोग किस लिए करते हैं, सॉर्ट ऑप्शन से क्या होता है, फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं, नंबर फॉर्मेट से क्या होता है, प्रॉपर्टी से क्या होता है। क्या आप जानते हैं कि टेबल क्या होती है और इसका उपयोग क्यों करते हैं? टेबल रो और कॉलम से मिलकर बनती हैं। यह आपके मैथ की नोटबुक की तरह दिखाई देती हैं, जिसके अंदर बहुत से बॉक्स होते हैं जिन्हें सेल कहते हैं, और सेल को मिलाकर रो अथवा कॉलम बनते हैं। टेबल का उपयोग आप बहुत से कार्यों के लिए कर सकते हैं, जैसे कि किसी की लिस्ट बनानी हो, ऑफिस के कार्यों के लिए, रिपोर्ट कार्ड, कैलेंडर, स्टूडेंट के मार्क्स या उनके डिटेल इत्यादि बनाने के लिए करते हैं।
अब आप सोच रहे होंगे कि रो और कॉलम क्या होते हैं। अब आप सामने दिखाए गए चित्र को देखें। यहाँ पर दिखाया गया है कि जो हॉरिजॉन्टल बॉक्स अथवा सेल होते हैं, उन्हें मिलाकर एक रो बनती है और वर्टिकली सेल को मिलाकर कॉलम बनते हैं। दिए गए चित्र में लेफ़्ट से राइट की तरह जो सेल दिखाई दे रहे हैं, उन्हें रो कहते हैं, जो कि हॉरिजॉन्टली होती हैं। और जो अप टू डाउन की तरह बॉक्स सेल होते हैं, उसे कॉलम कहते हैं। यह कॉलम वर्टिकली होते हैं। आइए अब सीखते हैं कि टेबल को इंसर्ट कैसे करते हैं। टेबल को आप तीन तरीके से ओपन कर सकते हैं। पहला, आप इंसर्ट मेनू के टेबल ऑप्शन का उपयोग करके। दूसरा, आप टेबल मेनू के इंसर्ट ऑप्शन का उपयोग करके। तीसरा, इसके लिए आप शॉर्टकट कमांड का भी उपयोग कर सकते हैं, जो कि कंट्रोल प्लस एफ़ ट्वेल्व होती है। आइए अब वीडियो को देखकर तीनों तरीके से टेबल को ओपन करना सीखते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि टेबल को कैसे इंसर्ट करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को मेनू बार के इंसर्ट विकल्प पे लेकर आएँ। अब इस बॉक्स के अंदर आपको टेबल लिखे हुए विकल्प को ढूंढना है, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे क्लिक करें, एक बॉक्स आ जाएगा। अब इस बॉक्स के अंदर आपको कॉलम के साइज़ को बढ़ाना है, पाँच कॉलम करना है और पाँच रो करना है, क्योंकि टेबल जो है कॉलम और रो के मिलाकर बनता है। और फिर आप ओके कर दें। तो इस तरह से आप इंसर्ट मेनू के द्वारा टेबल को बना सकते हैं। दूसरा तरीका, आप स्टैंडर्ड टूल बार के टेबल विकल्प के द्वारा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आपको जितना का टेबल बनाना है, यहाँ पे आप उसके साइज़ को बढ़ा सकते हैं, रो और कॉलम को कम कर सकते हैं। हमें फाइव बाई फाइव चाहिए तो हम दोनों फाइव बाई फाइव रखेंगे, रो भी फाइव और कॉलम भी फाइव। और बस एक बार लेफ़्ट बटन क्लिक कर देंगे तो टेबल क्रिएट हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसी तरीके से आप दोबारा से आप अगर आप फोर बाई फोर का टेबल क्रिएट करना चाहते हैं तो ऐसे ही स्टैंडर्ड टूल बार के द्वारा फोर बाई फोर का भी टेबल क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। दूसरा, आप यहाँ से टेबल के द्वारा इंसर्ट मेनू में जाके टेबल मेनू बार के इंसर्ट विकल्प पे जाके टेबल पे क्लिक करेंगे यहाँ पे। उसके बाद एक बॉक्स आ जाएगा। अब इस बॉक्स के अंदर आपको कॉलम और रो के नंबर को देना है कि कितने का आप टेबल क्रिएट कर रहे हैं। हमें फाइव बाई फाइव का करना है तो कॉलम भी फाइव रखेंगे और रो भी फाइव ही रखेंगे। उसके बाद ओके कर देंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरह से आप तीन अलग अलग प्रकार से टेबल को क्रिएट कर सकते हैं या बना सकते हैं। अब आप सामने दिखाए गए चित्र की तरह एक टेबल बनाएँ। एक बॉक्स से दूसरे बॉक्स में जाने के लिए आप लेफ्ट, राइट, अप और डाउन एरो की का उपयोग करें अथवा आप उस सेल में माउस अथवा टचपैड की मदद से भी क्लिक कर सकते हैं। क्या आप सभी ने सामने दिए गए टेबल को बना लिया है अथवा नहीं? अगर नहीं तो आप इसे जल्दी से बनाएं। क्या आप बता सकते हैं रो को कैसे इंसर्ट करते हैं? रो को आप दो तरीके से इंसर्ट कर सकते हैं, जैसे कि टेबल टूल बार के द्वारा और टेबल मेनू के इंसर्ट ऑप्शन के द्वारा। आइए अब इन दोनों तरीके से रो को इंसर्ट करना सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि रो को कैसे इंसर्ट करते हैं। अगर हमें एक और रो चाहिए जिसके अंदर हम कोई डेटा ऐड करना चाहते हैं या किसी स्टूडेंट को ऐड करना चाहते हैं उसकी डिटेल को, तो हम, हमें रो की ज़रूरत होगी। तो उसके लिए हम रो को इंसर्ट करेंगे। रो आप दो तरीके से इंसर्ट कर सकते हैं। एक तो पहला जो कि दिखाया जा रहा है वीडियो में टेबल टूल बार के द्वारा, इसके अंदर आपको इंसर्ट रो के विकल्प को ढूंढना है, यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे एक रो इंसर्ट हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब आप इसे क्लोज करें। अब दूसरा तरीका, फिर से दोबारा से आप टेबल टूल बार को लेके आ सकते हैं टेबल के अंदर रख के।
या उसे आप हटा भी सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, जैसे हम कर्सर को बाहर क्लिक करेंगे टेबल के बाहर तो वह टेबल चला जाएगा। जैसे टेबल के अंदर लाके क्लिक करेंगे, वह टेबल वापस आ जाएगा। दूसरा तरीका आपको मेनू बार के टेबल विकल्प पे जाके इंसर्ट ऑप्शन पे ढूंढना है, यहाँ पे क्लिक करना है, उसके बाद एक बॉक्स आएगा, इस बॉक्स के अंदर आपको रो विकल्प पे क्लिक कर देना है। अब इस इंसर्ट रो विकल्प जो बॉक्स आएगा, इस बॉक्स के अंदर आपको दो चीज दिया गया है। इंसर्ट नंबर, आप कितने रो को इंसर्ट करना चाहते हैं। दूसरा पोजीशन, आपका जहाँ कर्सर है उसके पहले चाहते हैं या उसके बाद, ये आपको डिसाइड करना है, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है आपको। दोबारा से हम टेबल पे जाएंगे, रो पे क्लिक करेंगे, इंसर्ट ऑप्शन के बाद क्लिक करने के बाद अब हम पोजीशन को देखेंगे कि कहाँ चाहिए हमें। तो आफ्टर बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट होता है, मान लीजिए हमने बिफोर सेलेक्ट कर लिया और नंबर के अंदर एक रो चाहिए। तो अब देखिए यहाँ पे जहां हमारा कर्सर था उसके ऊपर एक नया रो आ गया। तो इस तरह से आप रो को इंसर्ट कर सकते हैं दो तरीके से।
क्या आप बता सकते हैं कॉलम को कैसे इंसर्ट करते हैं? कॉलम को भी आप दो तरीके से इंसर्ट कर सकते हैं। अब आप एक कॉलम को इंसर्ट करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो से सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि टेबल के अंदर कॉलम को कैसे इंसर्ट करते हैं। जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप अपने कर्सर को टेबल के अंदर किसी भी एक सेल में रखें जहाँ पे आपको कॉलम इंसर्ट करना है, और उसके बाद आप टेबल टूल बार के अंदर जहाँ पे पॉइंटर दिखाया जा रहा है यहाँ पे क्लिक करें। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, जहाँ आपका कर्सर होगा उसके ठीक आगे एक नया कॉलम ऐड हो जाएगा, यानी इंसर्ट हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब आप इस कॉलम के अंदर कुछ भी टाइप कर सकते हैं, जैसे कि हम, जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे मोबाइल नंबर हमने टाइप किया। कॉलम को आप मेनू बार के टेबल ऑप्शंस के द्वारा भी इंसर्ट कर सकते हैं। इसके लिए अपने पॉइंटर को यहाँ पे लेकर आएं, क्लिक करें, कॉलम लिखे हुए विकल्प पे लेकर आएं, क्लिक करें। यहाँ पे लेफ्ट बटन एक बॉक्स आएगा। अब इस बॉक्स के अंदर आप नंबर को दें कि आपको कितने कॉलम इंसर्ट करने हैं। उसके बाद दूसरा ऑप्शन है पोजीशन का। इसमें यहाँ पे ये डिफाइन करेंगे कि आपको जहाँ कर्सर है आपका उसके पहले चाहिए या उसके बाद। इन दोनों ऑप्शन में से कोई भी एक ऑप्शन सेलेक्ट करें और उसके बाद हमने ओके कर दिया। तो हमारा जहाँ कर्सर था उस सेल के आगे, क्योंकि हमने वहाँ पे आफ्टर सेलेक्ट किया था, उसके आगे एक नया कॉलम इंसर्ट हो गया। अब यहाँ पे आप एड्रेस को टाइप कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरह से आप टेबल के अंदर कॉलम को इंसर्ट कर सकते हैं। आइए अब डिलीट सब मेनू के बारे में सीखते हैं। डिलीट से आप टेबल, रो और कॉलम को डिलीट कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि डिलीट कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि टेबल के अंदर से कॉलम रो को डिलीट कैसे करते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आपका कर्सर अगर टेबल के सीट टेबल से बाहर है तो आप अपने पॉइंटर के द्वारा, यानी कि माउस और टचपैड के द्वारा अपने पॉइंटर को कॉलम टेबल के अंदर लेकर आएँ। उसके बाद यहाँ से आप टेबल बार के अंदर से अगर रो डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट रो ऑप्शन पे क्लिक करें। जहाँ भी आपका कर्सर होगा वहाँ का आपका जो रो होगा उस टेबल के अंदर का डिलीट हो जाएगा। आप इसे डिलीट करने के लिए टेबल मेनू बार का भी उपयोग कर सकते हैं। यहाँ पे जाएं, क्लिक करें, डिलीट ऑप्शन पे जाएं और यहाँ पे देखें तीन ऑप्शन आ रहा है, टेबल, रो और कॉलम। अब आपको ये देखना है कि आपको क्या डिलीट करना है। तो आपको अगर रो डिलीट करना है तो आप रो को सेलेक्ट करेंगे तो जहां भी आपका कर्सर होगा वहां का रो डिलीट हो जाएगा। अगर मान लीजिए कॉलम को डिलीट करना है तो हम अपने कर्सर को टेबल के अंदर रखेंगे, जिस कॉलम को भी डिलीट करना है, और टेबल टूल बार के द्वारा यहाँ से डिलीट कॉलम पे क्लिक कर देंगे। तो जहाँ भी हमारा कर्सर होगा वह कॉलम पूरा डिलीट हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। डिलीट फिर से आप टेबल मेनू बार के डिलीट विकल्प के द्वारा जाके यहाँ पे कॉलम को सेलेक्ट करके डिलीट कर सकते हैं। जैसे ही आप कॉलम पे क्लिक करेंगे, जहाँ आपका कर्सर होगा वह पूरा कॉलम डिलीट हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। डिलीट कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको टेबल को ही डिलीट करना है तो टेबल पे जाएं, डिलीट विकल्प पे क्लिक कर दें, उसके बाद टेबल पे क्लिक कर दें, तो यह टेबल ही डिलीट हो जाएगा पूरा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
अगर दोबारा इसे लाना है आपको तो आप शॉर्टकट कमांड का प्रयोग कर सकते हैं अंडू का, जिससे कि आपका टेबल वापस दोबारा आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरह से आप टेबल, रो और कॉलम को डिलीट कर सकते हैं।
अब आप सेलेक्ट ऑप्शन के बारे में सीखें। रो, कॉलम अथवा टेबल को आप कई तरीके से सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि टेबल टूलबार की मदद से, टेबल मेनू के सेलेक्ट ऑप्शन की मदद से, माउस अथवा टचपैड की मदद से और शिफ्ट के साथ एरो की की मदद से। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि सेलेक्ट ऑप्शन का उपयोग कैसे करते हैं।
आइए वीडियो की मदद से देखकर सीखते हैं कि टेबल को कैसे सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, टेबल को आप अलग-अलग प्रकार से सेलेक्ट कर सकते हैं। टेबल को सेलेक्ट करने के लिए आपको सबसे पहले अपने पॉइंटर को टेबल के अंदर रखना है, कर्सर को। उसके बाद जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप मेनू बार के टेबल विकल्प पे जाएं। उसके बाद इस बॉक्स के अंदर सेलेक्ट विकल्प पे जाएं, जो कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। पूरे टेबल को सेलेक्ट करना है, इसलिए हमने टेबल पे क्लिक कर दिया, तो यह पूरा टेबल सेलेक्ट हो गया। फिर से हम टेबल पे जाएंगे, सेलेक्ट विकल्प पे जाएंगे, अब रो पे क्लिक कर देंगे। तो अब देखिए पूरा रो सेलेक्ट हो गया। जहां आपका कर्सर था वहां पे उस वहां का पूरा कॉलम, पूरा रो सेलेक्ट हो गया। फिर से दोबारा पे दोबारा से टेबल पे जाएंगे, सेलेक्ट पे जाएंगे, फिर से रो पे हमने क्लिक कर दिया। तो अब जहां हमारा कर्सर था वह पूरा रो पूरा सेलेक्ट हो गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से टेबल पे जाएंगे, सेलेक्ट ऑप्शन पे जाएंगे, अब आप कॉलम को सेलेक्ट कर लेंगे। तो जहां आपका कर्सर था वहां का पूरा कॉलम सेलेक्ट हो गया। अब हम किसी और सेल में अपने कर्सर को रखेंगे, टेबल पे जाएंगे, सेलेक्ट पे जाएंगे, उसके बाद सेल को सेलेक्ट कर लेंगे। तो जहां आपका कर्सर है वह सेल सेलेक्ट हो जाएगा सेल विकल्प के द्वारा। तो इस तरह से आप अपने टेबल को मेनू बार के टेबल विकल्प के द्वारा सेलेक्ट कर सकते हैं। आप, आप अपने टेबल को या टेबल के सेल को माउस या टचपैड के द्वारा भी सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जहां से भी आपको सेलेक्ट करना है वहां पे अपने पॉइंटर को लेकर जाएं या कर्सर को, और फिर अपने टचपैड या माउस के लेफ्ट बटन को दबा के रखें और पूरा इसे ड्रैग करें। जहां तक आपको सेलेक्ट करना है वहां तक आप इसे ड्रैग करें।
आपका वह टेबल पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। अगर कॉलम की तरफ सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आप आप इसे शिफ्ट की के द्वारा भी सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, शिफ्ट की को दबा के रखें, फिर से एरो की को यूज करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। या फिर आप माउस या टच पैड के द्वारा जैसे आप सेलेक्ट करना चाहते हैं आप सेलेक्ट कर सकते हैं अपने टेबल को। तो इस तरीके, इस तरह से आप टेबल को सेलेक्ट कर सकते हैं।
आइए अब मर्ज सेल के बारे में सीखते हैं। क्या आप जानते हैं मर्ज सेल क्या है? मर्ज का मतलब होता है मिलाना या एक करना। मर्ज सेल का उपयोग दो या उससे अधिक सेल को एक सेल में करने के लिए करते हैं। आइए वीडियो को देखकर मर्ज सेल का उपयोग करना सीखें।
आइए अब वीडियो को देखकर मर्ज सेल करना सीखते हैं। मर्ज सेल से आप दो सेल को आपस में जोड़ सकते हैं। ये आपको पता होगा कि आपको कौन से दो सेल को जोड़ना है। जैसे कि मान लीजिए हमें इन दो सेल को आपस में जोड़ना है, तो हम अपने इन दोनों सेल में से किसी एक सेल में अपने कर्सर को रखेंगे या दोनों सेल को सेलेक्ट कर लेंगे। ध्यान रहे कि आप बिना सेलेक्ट किए हुए मर्ज सेल का उपयोग नहीं कर सकते हैं। सेलेक्ट आप किसी भी प्रकार से कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आप मेनू बार के टेबल विकल्प पे जाएं और यहाँ पे मर्ज सेल लिखे हुए विकल्प पे क्लिक कर दें। जैसे आप क्लिक करेंगे, आपने जो दो सेल को सेलेक्ट किया था वो आपस में मर्ज हो जाएगा। अब देखें कि यह बिना सेलेक्ट किए हुए हम इसे मर्ज नहीं कर सकते हैं, वो हाईलाइट नहीं होगा मर्ज ऑप्शन। तो इसके लिए आपको सेलेक्ट करना अनिवार्य है। पहले दोनों सेल को सेलेक्ट कर लेंगे, टेबल पे जाएंगे, उसके बाद मर्ज सेल विकल्प पे क्लिक कर देंगे। अब देखें कि जो दो सेल को हमने सेलेक्ट किया था वह दोनों सेल आपस में मर्ज हो गए। फिर से अब आप चाहते हैं किसी दूसरे सेल को मर्ज करना, उसे सेलेक्ट कर लें। उसके बाद आप टेबल मेनू बार विकल्प पे जाएं और फिर मर्ज सेल पे क्लिक कर दें। तो इस तरह से आप फिर से सेल को मर्ज कर सकते हैं किसी दूसरे सेल को। ऐसे ही अब मान लीजिए पूरे कॉलम को मर्ज करना है, आपने पूरे कॉलम को सेलेक्ट कर लिया, टेबल पे गए, यहाँ पे क्लिक किया हमने और फिर मर्ज सेल को सेलेक्ट कर लिया। अब देखिए कि यह पूरा जो कॉलम था, हमने जिस पूरे कॉलम को सेलेक्ट किया था वह पूरा मर्ज हो गया। इस तरह से आप मर्ज सेल का उपयोग कर सकते हैं।
आप चाहें तो इसे टेबल टूल बार के द्वारा भी मर्ज कर सकते हैं, जो कि आपको पहले ही बताया गया है।
आइए अब स्प्लिट सेल का उपयोग करना सीखें। क्या आपको पता है स्प्लिट सेल का उपयोग क्यों करते हैं? स्प्लिट का मतलब होता है अलग करना या टुकड़ों में बांटना। स्प्लिट सेल से आप एक सेल को एक से अधिक सेल में बदल सकते हैं अथवा टुकड़ों में कर सकते हैं। आप चाहें तो सेल को हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली में बांट सकते हैं। स्प्लिट सेल का उपयोग कैसे करते हैं, यह वीडियो में दिखाया जा रहा है।
आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि स्प्लिट सेल विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। स्प्लिट सेल के द्वारा आप एक सेल को एक से ज़्यादा भागों में बांट सकते हैं। आपको जिस सेल को भी एक से ज़्यादा भाग में बांटना है उस सेल को या उस सेल के अंदर अपने कर्सर या पॉइंटर को रखें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। और उसके बाद आप अपने पॉइंटर को मेनू बार के टेबल विकल्प पे लेकर आए, यहाँ पे एक बार क्लिक करें। उसके बाद स्प्लिट सेल लिखे हुए विकल्प को ढूंढें और स्प्लिट सेल पे क्लिक करें। अब एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब इस बॉक्स के अंदर आपको स्प्लिट सेल पहला ऑप्शन, स्प्लिट सेल इनटू, आप उस सेल को कितने भागों में बांटना चाहते हैं, एक भाग में, दो भाग में। दूसरा आता है डायरेक्शन। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिए जाते हैं, हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली। हमने यहाँ पे इनटू इक्वल वाले विकल्प को सेलेक्ट कर लिया, टिक का निशान दे दिया और उसके बाद हमने वर्टिकली को सेलेक्ट कर लिया। अब यह सेल दोनों भागों में बट गया। हमने इसको सेलेक्ट किया, राइट बटन क्लिक किया, कट का उपयोग करेंगे और उसे लाने के लिए पेस्ट करेंगे, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब ये दूसरा वहां पे चला आया। हमने अब दूसरे से हम दूसरे सेल में गए, क्लिक किया, टेबल पे गए, उसके बाद स्प्लिट सेल विकल्प पे क्लिक किया हमने। कितने भाग में बांटना है ये देखा हमने, दो भागों में बांटना है। उसके बाद डायरेक्शन दिया हमने, वर्टिकली रखना है और ओके। अब देखें इसके नीचे ठीक बराबर ये दोनों भाग में बट गया। अब जो नीचे वाला डेटा है या ऊपर वाला डेटा है इसको शिफ्ट करना चाहते हैं उस सेल के अंदर, हमने इसको सेलेक्ट किया, कट का उपयोग करेंगे और उसे लाने के लिए पेस्ट करेंगे, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है।
अब आप इसे पिक करके यहाँ पे इसको एडजस्ट भी कर सकते हैं अपने टेबल को, जिससे कि सभी लाइनें आपस में ये मैच हो जाएंगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस प्रकार से अब हम इसे स्प्लिट करना सीखेंगे। हमने इस सेल के अंदर अपने पॉइंटर को या कर्सर को रखा, उसके बाद नंबर को काउंट कर लेंगे कितना करना है हमें स्प्लिट। स्प्लिट पे क्लिक कर देंगे। अब इस बॉक्स के अंदर हम नंबर दे देंगे, कितने नंबर में हमें सेल को डिवाइड करना है। हमें फाइव में करना है तो हमने यहाँ पे फाइव सेलेक्ट कर दिया। कम करना है फोर में फोर कर दिया हमने। हॉरिजॉन्टली रखना है डायरेक्शन और फिर ओके पर क्लिक कर देना है। अब देखिए आपका यह सेल जो है चार भागों में बट गया, स्प्लिट हो गया। अब हम इन नामों को एक एक करके कट पेस्ट कर लेंगे। हर एक नाम को कट करेंगे, फिर हम यहाँ पे पेस्ट कर लेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हर एक नाम को कट करेंगे, फिर हम यहाँ पे पेस्ट कर लेंगे। फिर से हम टेबल पे जाएंगे, क्लिक करेंगे, स्प्लिट सेल विकल्प को सेलेक्ट करेंगे, हॉरिजॉन्टली सब सेम रहेगा और ओके कर देंगे। अब एक और यहाँ पे बट गया। इस नाम को हम सेलेक्ट करेंगे, कट करेंगे और इस सेल के अंदर इसे पेस्ट कर देंगे और यहाँ से इसे हम एडजस्ट कर लेंगे। इस तरह से आप स्प्लिट सेल विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। आप अपने डेटा को एक सेल से दूसरे सेल में शिफ्ट करने के लिए कट का उपयोग करेंगे और उसे लाने के लिए पेस्ट करेंगे, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है।
क्या आप जानते हैं प्रोटेक्ट सेल से क्या होता है?
प्रोटेक्ट सेल की मदद से सेल को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, जिसकी मदद से उस सेल के अंदर कोई चेंज नहीं कर सकता है। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं कि प्रोटेक्ट सेल का उपयोग कैसे करते हैं।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि प्रोटेक्ट सेल का उपयोग कैसे करते हैं। प्रोटेक्ट सेल से आप अपने सेल को प्रोटेक्ट कर सकते हैं या उसको सुरक्षा प्रदान कर सकते हैं। जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, जिस सेल को भी आप प्रोटेक्ट करना चाहते हैं उस सेल के अंदर अपने कर्सर को रखें, टेबल पे जाएं, क्लिक करें और फिर प्रोटेक्ट सेल पे क्लिक कर दें। अब उस कर्सर के अंदर जब भी आपका पॉइंटर रहेगा, टेबल टूल बार हाइड हो जाएगा या कोई भी ऑप्शन उसके अंदर काम नहीं करेगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जब तक आपका कर्सर उस सेल के अंदर होगा, आप जब भी कुछ टाइप करेंगे एक एरर बॉक्स आ जाएगा यहाँ पे, जो कि रीड ओनली, और फिर उसे ओके कर देंगे। अब यहाँ पे राइट बटन को क्लिक करेंगे, फिर सेल पर जाएंगे और अनप्रोटेक्ट कर देंगे। जैसे आप अनप्रोटेक्ट करेंगे मतलब ये सेल आपका अनप्रोटेक्ट हो गया। अब सारे ऑप्शन अब आपको शो होने लगेंगे। अब जो भी चेंजेस करना चाहें आप इस सेल के अंदर चेंज कर सकते हैं। जब आप प्रोटेक्ट पे क्लिक कर देंगे उस समय आप कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते हैं। जब आप अनप्रोटेक्ट करेंगे उसके बाद आप कोई भी चेंजेस इस सेल के अंदर कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप अपने सेल को, टेबल के सेल को प्रोटेक्ट कर सकते हैं।
आइए अब ऑटो फॉर्मेट के बारे में सीखना शुरू करते हैं। ऑटो फॉर्मेट एक ऐसा ऑप्शन होता है जिसमें पहले से ही टेबल के बहुत से डिज़ाइन उपलब्ध रहते हैं, जिन्हें आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हैं। ऑटो फॉर्मेट का उपयोग कैसे करते हैं, यह दिखाया जा रहा है वीडियो की मदद से सीखें।
आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि ऑटो फॉर्मेट कैसे करते हैं। ऑटो फॉर्मेट के द्वारा आप अपने टेबल को डिज़ाइन दे सकते हैं। इसके लिए आपका कर्सर टेबल के अंदर होना चाहिए। उसके बाद मेनू बार के टेबल विकल्प पे जाएं, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद ऑटो फॉर्मेट पर क्लिक कर दें, एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब इस बॉक्स के अंदर आपको अलग-अलग प्रकार के टेबल के फॉर्मेट के डिज़ाइन मौजूद हैं। जो भी आपको इनमें से अच्छा लगे आप उसे सेलेक्ट करें। आप यहाँ से इसको स्क्रॉल कर सकते हैं, नीचे की तरफ ला सकते हैं। और भी बहुत सारे हैं इसके अंदर, आप उनको देख सकते हैं।
जो भी आपको टेबल का फॉर्मेट अच्छा लगे आप उसे सेलेक्ट करें और फिर ओके कर दें। वह आपका फॉर्मेट आपके टेबल का डिज़ाइन बन जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से टेबल पे जाएं, ऑटो फॉर्मेट पर क्लिक करें। अगर कुछ और चेंजेस करना चाहते हैं तो मोर पे क्लिक करें। अब यहाँ पे देखें फॉर्मेटिंग के भी ऑप्शन आ गए, number format, font, alignment, border, patterns. Design change करना चाहते हैं आप चेंज कर सकते हैं, उसके रीनेम करना चाहते हैं, जो आपका फॉर्मेट है उसको रीनेम करना चाहते हैं, अपना नाम देना चाहते हैं, कुछ भी आप कर सकते हैं यहाँ से। उसको सेलेक्ट करें और ओके कर दें, जैसे वीडियो में दिखाया दिखाया जा रहा है। अगर ऐड करना चाहते हैं आप ऐड भी कर सकते हैं यहाँ पे, जो भी नाम यहाँ पे देके ऐड करना चाहते हैं आप उसे ऐड कर सकते हैं। आप इसे डिलीट भी कर सकते हैं, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। डिलीट डिलीट पे क्लिक करेंगे, एक बॉक्स आएगा, यहाँ पे आपको डिलीट करना है तो डिलीट कर सकते हैं। ओके करना होगा, जिसे भी आप हटाना चाहें या आप फॉर्मेट को चेंज करना चाहें, चेंज करना है तो ओके कर दीजिए। टेबल के बाहर अपने कर्सर को रखें, क्लिक कर दें। इस तरह से आप अपने टेबल के डिज़ाइन को ऑटो फॉर्मेट के द्वारा चेंज कर सकते हैं।
आइए अब ऑटो फिट के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं ऑटो फिट ऑप्शन का उपयोग क्यों करते हैं? ऑटो फिट की मदद से आप रो और कॉलम की हाइट या विड्थ को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं ऑटो फिट का उपयोग कैसे करते हैं।
आइए अब वीडियो की मदद से ऑटो फिट विकल्प का उपयोग करना सीखते हैं। ऑटो फिट के द्वारा आप अपने पॉइंटर, आप अपने टेबल के रो, कॉलम के उसके हाइट और विड्थ को बढ़ा सकते हैं और कम कर सकते हैं। इसके लिए आप सभी अपने कर्सर को मेनू बार के टेबल विकल्प पे लेकर आएं, ऑटो फिट पे लेकर जाएं। यहाँ पे देखें कोई भी ऑप्शन हाईलाइट नहीं होगा क्योंकि हमारा कर्सर जो है टेबल से बाहर था और हमने सेलेक्ट नहीं किया। जिस सेल के हाइट और विड्थ को बढ़ाना है उसको सेलेक्ट करें। बिना सेलेक्ट किए हुए आप उसके हाइट और विड्थ को नहीं बढ़ा सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आप टेबल पे जाएं, ऑटो फिट पे जाएं, रो के हाइट को बढ़ाना है तो रो हाइट के विकल्प को सेलेक्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जितना भी आपको हाइट देना है आप यहाँ से हाइट दे सकते हैं और ओके कर दें। अब देखें यहाँ पे जिस रो को हमने सेलेक्ट किया था उसका हाइट यहाँ पे बढ़ गया। अब हमने दूसरे रो को सेलेक्ट कर लिया।
टेबल पे गए, ऑटो फिट पे गए, फिर से हमने रो हाइट को सेलेक्ट किया, फिर से यहाँ से हम उसके साइज को हमने बढ़ा दिया यहाँ से। और उसके बाद ओके कर दिया हमने। फिर से हमने पूरे टेबल को सेलेक्ट कर लिया जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद मेनू बार के टेबल विकल्प पे गए, ऑटो फिट पे गए, उसके बाद हम डिस्ट्रीब्यूट रो इक्वली ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। तो उससे क्या होगा, आपका जितने भी रो हैं एक बराबर व्यू में आ जाएंगे, सबको इक्वल कर देगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। दोबारा से टेबल पे जाएंगे, ऑटो फिट, रो हाइट को सेलेक्ट कर लेंगे, उसके हाइट को कम करना चाहते हैं कम करेंगे अब यहाँ से, और फिर ओके कर देंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब आप कॉलम को सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ऑटो फिट पे जाएंगे, उसके बाद आप कॉलम विड्थ को सेलेक्ट करेंगे, कॉलम का नंबर आ जाएगा यहाँ पे, कौन सा कॉलम है, कितना रखना चाहते हैं, यहाँ से बढ़ा सकते हैं उसको। अब उसके विड्थ को यहाँ से बढ़ा सकते हैं और फिर ओके कर दें। अब देखिए कॉलम की विड्थ बढ़ गया यहाँ पे। मान लीजिए हमने दूसरे कॉलम को सेलेक्ट कर लिया, अब उसके बाद टेबल पे गए, ऑटो फिट विकल्प पे गए, कॉलम विड्थ पे क्लिक किया हमने, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे कॉलम नंबर आ गया कि कौन सा कॉलम नंबर है, उसके विड्थ को बढ़ाया हमने, ओके कर दिया। अब फिर से हम पूरे टेबल को सेलेक्ट कर लेंगे।
टेबल पे जाएँगे, ऑटो फिट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद डिस्ट्रीब्यूट कॉलम को सेलेक्ट कर लेंगे इक्वली। तो इससे क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूट कॉलम इक्वली ऑप्शन से सारे जो टेबल हैं आपके उसके कॉलम एक बराबर में आ जाएँगे, उनको एक बराबर में बांट देगा, डिवाइड कर देगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरह से आप ऑटो फिट के द्वारा टेबल के रो और कॉलम के विड्थ को बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं।
आइए अब कन्वर्ट के बारे में सीखते हैं। क्या आप जानते हैं कन्वर्ट ऑप्शन से क्या होता है? कन्वर्ट ऑप्शन की मदद से आप टेक्स्ट को टेबल में और टेबल को टेक्स्ट में बदल सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कन्वर्ट का उपयोग कैसे करते हैं।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि कन्वर्ट विकल्प से टेबल को टेक्स्ट में और टेक्स्ट को टेबल में कैसे कन्वर्ट करेंगे। जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप अपने टेबल को सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद टेबल मेनू बार पे जाएं, यहाँ पे क्लिक करें, उसके बाद कन्वर्ट विकल्प को सेलेक्ट करें। अब देखें सबसे पहला ऑप्शन टेक्स्ट टू टेबल, दूसरा ऑप्शन टेबल टू टेक्स्ट। अभी हमारा टेबल है तो हम टेबल को टेक्स्ट में बदलेंगे। तो जैसे क्लिक करेंगे टेबल टू टेक्स्ट पे, अब यहाँ पे एक बॉक्स आ जाएगा। इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, टैब, पैराग्राफ, सेमीकोलन, अदर। हम टैब्स को सेलेक्ट करेंगे और ओके कर देंगे। अब जो आपका टेबल था वह टेक्स्ट में आ गया। इसको दोबारा से अंडू करके ला वापस लेकर आए। फिर से आप कन्वर्ट पे जाएं टेबल विकल्प, टेबल मेनू बार के द्वारा, और यहाँ पे सेमी कॉलम को सेलेक्ट करें, ओके कर दें। अब देखें जो आपके टेक्स्ट है, टेबल जो है टेक्स्ट के कॉलम में आ गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, कॉलम्स में आ गया, सेमी कॉलम्स में। फिर से आप इसे अंडू करके लाएं टेबल को अपने, दोबारा से टेबल पे जाएं, कन्वर्ट पे क्लिक करें, टेबल टू टेक्स्ट पे जाएं, अब पैराग्राफ सेलेक्ट कर लें, तीसरा ऑप्शन, और ओके कर दें। अब देखें जो आपका टेबल है वह अलग-अलग पैराग्राफ में आ गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से दोबारा से टेबल को लाएं अंडू करके।
टेबल पे जाएँ, कन्वर्ट पे जाएँ, टेबल टू टेक्स्ट विकल्प को सेलेक्ट करें और अदर को सेलेक्ट करें और यहाँ पे जो भी सिंबल देना चाहते हैं वो सिंबल को यहाँ पे टाइप करें और ओके कर दें। अब देखें आपका हर एक टेबल जो है उस सिंबल के साथ में आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरह से आप टेबल को टेक्स्ट में ला सकते हैं। अब आपको टेक्स्ट टू टेबल आना है तो आप अपने इस टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद अपने पॉइंटर को टेबल विकल्प पे लेकर आए, कन्वर्ट पे जाएँ। अब देखें टेक्स्ट टू टेबल विकल्प हाईलाइट हो रहा है तो टेक्स्ट टू टेबल विकल्प को सेलेक्ट कर लें। अदर में रखना चाहते हैं अदर सेलेक्ट करें, ओके कर दें। अब देखें ये आपका जो टेक्स्ट है वह कन्वर्ट होके चला आया, क्योंकि उसी फॉर्मेट में वो टेक्स्ट था हमारा, इसीलिए हमने अदर और सिंबल प्लस का सेलेक्ट किया था के साथ में हमने ओके किया। तो इस तरह से आप कन्वर्ट विकल्प के द्वारा टेबल टू टेक्स्ट और टेक्स्ट टू टेबल में कर सकते हैं। आइए अब फॉर्मूला ऑप्शन के बारे में सीखते हैं। क्या आप जानते हैं फॉर्मूला से क्या होता है? फॉर्मूला की मदद से आप टेबल में लिखे हुए नंबर को जोड़ना, घटाना, मल्टीप्लाई यानी गुणा करना, अर्थमेटिक के ऑपरेशन यानी कि अंक गणित के सभी क्रियाओं को कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से अब सीखते हैं कि फॉर्मूला विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि फॉर्मूला से आप जोड़ना, घटाना, गुणा, भाग कर सकते हैं। आप इस रिजल्ट वाले कॉलम को सेलेक्ट करें और उसे डिलीट कर दें, बैक स्पेस के द्वारा मिटा दें। अब हम इसके अंदर ये जो भी नंबर्स हैं इनको प्लस करेंगे। इसके लिए वाले नाम के आगे रिजल्ट के अंदर अपने कर्सर को रखा, टेबल पे गए, फॉर्मूला पे क्लिक किया। अब यहाँ पे जैसे हमने फॉर्मूला पे क्लिक किया, फॉर्मूला बार आ गया, बराबर का sign, sum, S U M bracket open, और इनको सेलेक्ट कर लेंगे दोनों नंबर्स को, दोनों सेल के नंबर को, जितने भी अगर नंबर हो आप उनको सेलेक्ट कर लेंगे।
और फिर एंटर बटन का उपयोग कर देंगे। तो ये जो नंबर है, इनके प्लस प्लस हो जाएँगे, यानी टोटल हो जाएँगे। तो इस तरह से आप जोड़ सकते हैं। अब अगले नाम के टोटल को निकालेंगे या नंबर के टोटल को निकालेंगे। अपने कर्सर को अगले सेल में लाएँगे, उसके बाद यहाँ से सम पे क्लिक करेंगे टेबल टूल बार के द्वारा और हम दोनों को सेलेक्ट करेंगे, ऑटोमेटिक और एंटर दबा देंगे। तो इसका प्लस हो जाएगा, यानी कि टोटल आ जाएगा। फिर से हम अगले सेल में जाएँगे, बराबर के साइन को टाइप करेंगे और अब हम नंबर्स को देंगे, जो नंबर्स हैं उनको देने के बाद प्लस टाइप करेंगे, पहला नंबर प्लस दूसरा नंबर और एंटर बटन, तो दोनों नंबर का प्लस हो जाएगा। अब अगले सेल में जाएँगे, इक्वल टू यानी बराबर के चिन्ह को दबाएँगे, की को दबाएँगे, फिर उसके बाद एस यू एम टाइप करेंगे, सम ब्रैकेट ओपन, नंबर्स को सेलेक्ट करेंगे या उसके कॉलम, जो भी कॉलम नंबर है उसको देखेंगे, टाइप करेंगे या वहाँ पे अपने पॉइंटर को रखेंगे, वो ऑटोमेटिक वहाँ पे आ जाएगा। और फिर एंटर बटन क्लिक करेंगे। अब देखें यहाँ पे ये गलत हो गया, क्योंकि फॉर्मूला जब हम गलत टाइप करेंगे तो ये एरर आएगा, जो कि आपको वीडियो में अभी दिखाया जा रहा है। तो इसलिए आपको फॉर्मूला सही टाइप करना है। टेबल पे जाएँ, फॉर्मूला विकल्प को ढूंढें, क्लिक करें यहाँ पे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे फॉर्मूला बार आ जाएगा। यहाँ पे बराबर का साइन दें, एस यू एम लिखें, ब्रैकेट ओपन और नंबर को सेलेक्ट करें, जिन नंबरों को आपको प्लस करना है। सेलेक्ट करने के बाद एंटर बटन का उपयोग कर दें, जिससे कि सम हो जाएगा। इस तरह से आप नंबर के सम कर सकते हैं। एक और कॉलम ले लें, इंसर्ट करें। इसके आगे, रिजल्ट के आगे वाले कॉलम के आगे आपको एक नया कॉलम लेना है। इसके अंदर आपको डिफरेंस टाइप करना है, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। डिफरेंस का मतलब होता है अंतर। अब हमें दो नंबर्स के अंतर को निकालना है। जिन नंबरों के अंतर को निकालना है उसके आगे वाले सेल में अपने कर्सर को रखेंगे, फॉर्मूला पे जाएंगे, क्लिक करेंगे टेबल मेनू बार के द्वारा और बराबर का साइन देंगे। जिस सेल का नंबर्स निकालना है उस सेल को सेलेक्ट करेंगे या उस पर कर्सर रखेंगे, उस सेल के नंबर को देंगे और माइनस और फिर एंटर बटन, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसी तरह से अगले सेल में जाएंगे, फिर इक्वल टू नंबर्स को देंगे, जो भी नंबर है 148, 70 माइनस 77। अब इन दोनों के जो भी अंतर होंगे वो माइनस हो जाएंगे। फिर अगले नंबर, अगले सेल में जाएंगे, इक्वल टू दबाएंगे, फिर नंबर्स को देंगे, जिन नंबर को माइनस करना है या आप इसका मल्टीप्लाई करेंगे, नंबर्स मल्टीप्लाई 52, यानी 70 और 52 का हम गुणा करेंगे। तो बराबर का साइन दिया 70 और फिर गुणा का चिन्ह और फिर 52, इसके जो भी होंगे रिजल्ट वो आपके सामने स्क्रीन पे ऐसे आ जाएगा ऑटोमेटिक। एंटर बटन का उपयोग करेंगे तो। फिर अगले सेल में जाएंगे, अब इन दो नंबरों का निकालना है।
बराबर का चिन्ह देंगे, नंबर्स को देंगे, डिवीज़न यानी भाग का चिन्ह देंगे और फिर दूसरा नंबर और एंटर बटन। तो इन दोनों नंबर का जो भी भाग निकलेगा या डिवीज़न होगा उसका रिजल्ट ऐसे आ जाएगा। तो इस तरह से आप टेबल के अंदर फॉर्मूला विकल्प का उपयोग कर सकते हैं या फॉर्मूला के द्वारा इन सभी नंबर्स के अर्थमेटिक ऑपरेशन का कार्य कर सकते हैं। आइए अब नंबर फॉर्मेटिंग के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं नंबर फॉर्मेटिंग का उपयोग क्यों करते हैं? नंबर फॉर्मेटिंग की मदद से आप नंबर को अलग-अलग प्रकार के फॉर्मेट में लिख सकते हैं, जिसका उपयोग आप मेनू अथवा टेबल टूलबार की मदद से भी कर सकते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं नंबर फॉर्मेटिंग का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि नंबर फॉर्मेट को या नंबर फॉर्मेट विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। नंबर फॉर्मेट से आप अपने टेबल के नंबर को अलग-अलग प्रकार से टाइप कर सकते हैं या उनको अलग-अलग प्रकार से चेंज कर सकते हैं। इसके लिए अपने पॉइंटर को, कर्सर को आप अपने टेबल के अंदर रखें, उसके बाद टेबल पे जाएं, क्लिक करें और नंबर फॉर्मेट को सेलेक्ट करें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे, एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब इसके अंदर अलग-अलग ऑप्शन दिए गए हैं, कैटेगरी, फॉर्मेट, लैंग्वेज। कैटेगरी के अंदर अलग-अलग नंबर्स के टाइप्स हैं, जो number, percentage, currency, date, time जो भी है, इनमें से आपको जो भी चाहिए इसे ड्रैग भी करके नीचे देख सकते हैं। हमें मान लीजिए परसेंटेज में लेना है या ऑल फॉर्मेट देखना है तो ऑल पे क्लिक करेंगे, उसके फॉर्मेट को यहाँ से देख सकते हैं। नंबर्स के अलग-अलग फॉर्मेट हैं, यहाँ पे नंबर पे क्लिक करेंगे, ये नंबर के फॉर्मेट आ गए। उसके लैंग्वेज को यहाँ से चेंज कर सकते हैं, किस भाषा में रखना है उसको यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं। हिंदी में रखना है अगर हिंदी में यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे, ऑल को सेलेक्ट करेंगे तो अब ये नंबर का अलग-अलग हिंदी फॉर्मेट आ गया यहाँ पे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जो भी नंबर होगा आपका, जहाँ पे आपका कर्सर होगा जिस सेल के अंदर, उसका नंबर यहाँ पे ऐसे शो करेगा, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर अगले सेल में जाएंगे, नंबर अगले सेल में कर्सर को रखेंगे, टेबल पे जाएंगे, क्लिक करेंगे, फिर नंबर फॉर्मेट पे जाएंगे, परसेंटेज को सेलेक्ट करेंगे, करेंसी को देखेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
जो भी आपको चाहिए उसे सेलेक्ट करें, ओके कर दें। अब देखें यहाँ पे वह नंबर आपका उस फॉर्मेट में आ जाएगा जिस फॉर्मेट को आपने सेलेक्ट किया है। फिर अगले सेल में जाएंगे या फिर आप इसी तरह से अलग-अलग सेल के नंबरों को, नंबर के फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं। आइए अब टेबल की प्रॉपर्टी के बारे में सीखते हैं। क्या आप जानते हैं प्रॉपर्टी का उपयोग क्यों करते हैं? प्रॉपर्टी की मदद से आप टेबल में एडिटिंग कर सकते हैं, टेक्स्ट को या नंबर को चेंज कर सकते हैं, बहुत से कार्य को कर सकते हैं, जैसे कि टेबल के बॉर्डर, बैकग्राउंड कलर इत्यादि को बदल सकते हैं। आइए वीडियो की मदद से टेबल प्रॉपर्टी ऑप्शन के बारे में सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि टेबल प्रॉपर्टी विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। टेबल प्रॉपर्टी के विकल्प से आप बहुत से कार्यों को कर सकते हैं। टेबल के बैकग्राउंड को, बॉर्डर्स को, इन सब चीज़ों को चेंज कर सकते हैं। इसके लिए आप मेनू बार टेबल विकल्प पे अपने पॉइंटर को लेकर आएं और टेबल प्रॉपर्टीज पे क्लिक कर दें। अब इस जैसे क्लिक करेंगे एक बॉक्स आएगा। इस बॉक्स के अंदर अलग-अलग ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि टेबल पहला ऑप्शन है, इसे सेलेक्ट करें। अगर बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट है तो ठीक है, फिर नहीं तो इसे सेलेक्ट करें। अब देखिए प्रॉपर्टीज के अंदर आप टेबल के नाम को भी दे सकते हैं, जैसे हमने यहाँ पे टेबल के नाम को दे दिया। उसके विड्थ के साइज को भी यहाँ से बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके स्पेसिंग को कम कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ से लेफ्ट से कितना रखना है, अपने राइटर के पेज पे टेबल को एबव से कितना स्पेस रखना है, बिलो से कितना रखना है, उसका अलाइनमेंट क्या होना चाहिए, यहाँ से चेंज कर सकते हैं। मैनुअल हमने सेलेक्ट कर लिया यहाँ पे अलाइनमेंट्स को, या ऑटोमेटिक कर दिया हमने। लेफ्ट कर सकते हैं यहाँ से, फ्रॉम लेफ्ट कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं, सेंटर, मैनुअल, जो भी आपको फॉर्मेट देना है अलाइनमेंट का आप उसे कर सकते हैं, यहाँ से रख सकते हैं और फिर आपको ओके कर देना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। पूरे टेबल को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद टेबल प्रॉपर्टी पे क्लिक करेंगे, टेक्स्ट फ्लो पे क्लिक करेंगे। आप उसके डायरेक्शन को दे सकते हैं यहाँ से कैसे रखना है, लेफ्ट से राइट की तरफ रखना है, राइट से लेफ्ट की तरफ रखना है। अलाइनमेंट को चेंज कर सकते हैं, बॉटम में, टॉप में, सेंटर में। मान लीजिए हमें बॉटम में रखना है, बॉटम में हमने कर लिया।
फिर हमने ओके कर दिया। अब देखें यहाँ पे टेक्स्ट फ्लो जो है उसका अलाइनमेंट और जो भी डायरेक्शन हमने चेंज किया वो सारे नीचे आ गए ऐसे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब हम मान लीजिए हमने कॉलम को सेलेक्ट कर लिया, दाम वाले कॉलम को सेलेक्ट कर लिया हमने, टेबल विकल्प पे गए, वहाँ से टेबल प्रॉपर्टीज को सेलेक्ट किया। अब हम इसको सेंटर में करेंगे, सेंटर को सेलेक्ट किया टेक्स्ट फ्लो को और फिर हमने ओके कर दिया। अब देखिए जो हमने नाम के सेल को सेलेक्ट किया था उसका जो टेक्स्ट है वह बीच में आ गया, क्योंकि हमने वहाँ सेंटर में सेलेक्ट किया था। फिर से टेबल पे जाएँगे, क्लिक करेंगे, टेबल प्रॉपर्टी को सेलेक्ट करेंगे। अब हम कॉलम को सेलेक्ट कर लेंगे, कॉलम वाले विकल्प को सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए अलग-अलग कॉलम के विड्थ के नंबर्स दिए गए हैं, एडेप्टेबल विड्थ दिया गया है, एडजस्ट कॉलम दिया गया है, जो आपका टेबल का स्पेस बचा हुआ है उसके दिया गया है यहाँ पे। आप उसके कॉलम के विड्थ को यहाँ से बढ़ा सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। सारे कॉलम के विड्थ को बढ़ा सकते हैं यहाँ से, जितने कॉलम के नंबर्स हैं या उनके विड्थ हैं, और ओके कर देंगे, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से अपने कर्सर को टेबल के अंदर किसी एक सेल में रखेंगे, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। पूरे टेबल को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फिर से आप टेबल प्रॉपर्टी पे जाएंगे, क्लिक करेंगे यहाँ पे। अब एडजस्ट कॉलम यहाँ से दूसरे वाले विकल्प को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद रिमेनिंग स्पेस और यहाँ से कॉलम विड्थ के कम कर सकते हैं। कॉलम के विड्थ को कम करेंगे, यहाँ पे बढ़ता जाएगा रिमेनिंग स्पेस में, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, और ओके कर देंगे।
अब देखिए आपके टेबल का जो साइज़ था, जो नंबर सब कम हो गया। फिर से टेबल पे जाएँगे, table properties, adapt table width को सेलेक्ट करेंगे, सही का निशान हो जाएगा वहाँ पे। उसके बाद कॉलम के विड्थ को बढ़ाएँगे यहाँ से। जैसे हम इसको बढ़ाते जाएँगे रिमेनिंग स्पेस कम होता जाएगा। सारे कॉलम को बढ़ा लेंगे जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, और उसके बाद ओके कर देंगे। अब देखिए फिर यह इस फॉर्मेट में आ जाएगा। फिर से टेबल पे जाएँगे, टेबल प्रॉपर्टी पे क्लिक करेंगे, सबके साइज को बढ़ाएँगे, जिसका कम करना है कम करेंगे जैसे जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है आपको, और फिर ओके कर देंगे। पहले नॉर्मल व्यू में रखना चाहते हैं आप इसे अंडू कर सकते हैं। पूरे टेबल को सेलेक्ट कर लें जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। टेबल पे जाएं, क्लिक करें, टेबल प्रॉपर्टी को सेलेक्ट करें, क्लिक करें। एक अब बॉर्डर ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। यहाँ से आप अपने टेबल के बॉर्डर को दे सकते हैं। टेबल पे कितने साइड बॉर्डर रखना चाहते हैं, फोर साइड। उसके लाइन के स्टाइल को चेंज कर सकते हैं यहाँ से। उसके कलर को चेंज कर सकते हैं यहाँ से। उसके शैडो के स्टाइल को यहाँ से चेंज कर सकते हैं, शैडो दे सकते हैं, शैडो के डिस्टेंस को बढ़ा सकते हैं यहाँ से, शैडो को कलर दे सकते हैं यहाँ से, जो भी आपको कलर अच्छा लगे उसे सेलेक्ट करें। अब इन सब के स्पेस को भी दे सकते हैं, लेफ्ट से कितना रखना है, राइट से कितना रखना है, टॉप पे कितना रखना है, बॉटम पे कितना रखना है।
ये सभी चेंजेस करके ओके कर दें। अब देखें यह जितना भी हमने चेंजेस किया यह टेबल पे अप्लाई हो गया इस तरह से। टेबल का शैडो आ गया, टेबल के चारों तरफ बॉर्डर भी लगे हैं, कलर भी हो गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से आप पूरे टेबल को सेलेक्ट कर लेंगे जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद मेनू बार के टेबल विकल्प पे जाएंगे, टेबल प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देंगे, बैकग्राउंड ऑप्शन को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। अब टेबल का जो भी आपको बैकग्राउंड देना है सेल के लिए यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, किसके लिए, सेल के लिए, रो के लिए, टेबल के लिए। मान लीजिए हमें पूरे टेबल के बैकग्राउंड को देना है तो हम टेबल को सेलेक्ट कर लेंगे और जो भी कलर हमें अच्छा लगेगा हम यहाँ से कलर को सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद फिर अब यहाँ पे ओके पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए टेबल के बैकग्राउंड का कलर चेंज हो जाएगा। फिर से टेबल पे जाएंगे, टेबल प्रॉपर्टी पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ से हमने टेबल को सेलेक्ट किया, कोई दूसरा कलर लिया हमने, ओके कर दिया। अब देखें यहाँ पे टेबल के बैकग्राउंड का कलर चेंज हो गया। फिर से टेबल पे जाएंगे, टेबल प्रॉपर्टी पे क्लिक करेंगे। अब इस बॉक्स के अंदर रो को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे कलर चेंज करेंगे, ओके कर देंगे। अब देखिए यहाँ फिर से टेबल पे जाएं, क्लिक करें, एक नए टेबल को इंसर्ट करेंगे हम अपने उसी पेज पे, अपने कर्सर को कहीं और रख के। उसके बाद हम टेबल पे जाएंगे, टेबल प्रॉपर्टी पे क्लिक करेंगे, बैकग्राउंड ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे या बैकग्राउंड सेलेक्ट है बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है। यहाँ से हम कलर को चेंज करेंगे, फॉर्म में देखें रो सेलेक्ट है, कलर चेंज हो गया इस तरह इस तरह से। तो टेबल के बैकग्राउंड के कलर को चेंज कर सकते हैं यहाँ से ऐसे।
अगर हमने सेल को सेलेक्ट किया तो सेल का कलर चेंज हो जाएगा यहाँ से। कलर सेलेक्ट किया, सेल, ओके। जहाँ भी आपका कर्सर ब्लिंक कर रहा होगा टेबल के अंदर, उसका सेल का कलर चेंज हो जाएगा। फिर से टेबल पे जाएँगे, टेबल प्रॉपर्टी पे क्लिक करेंगे। अब टेबल को सेलेक्ट कर लेंगे, कलर को चेंज करेंगे और ओके कर देंगे। इससे आपके पूरे टेबल पे कलर आ जाएगा, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरह से आप टेबल प्रॉपर्टी विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन स्पेलिंग चेक का है। स्पेलिंग चेक की मदद से आप पेज पर लिखे हुए टेक्स्ट की स्पेलिंग को चेक कर सकते हैं, ग्रामर को चेक कर सकते हैं। इसकी मदद से आप स्पेलिंग को ठीक कर सकते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं स्पेलिंग चेक का उपयोग कैसे करते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि स्पेलिंग एंड चेक विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। इसके द्वारा आप अपने स्पेलिंग को चेक कर सकते हैं या ठीक कर सकते हैं, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। मान लीजिए जो स्पेलिंग मिस्टेक है हमने उसको सेलेक्ट किया जिसको ठीक करना है, उसके बाद टूल पे गए और स्पेलिंग एंड ग्रामर पे सेलेक्ट किया। अब देखिए यह, क्योंकि यह एक नाम है तो यहाँ पे लिख के आ रहा है नॉट इन डिक्शनरी, फिर भी सजेशन सजेशन यहाँ पे सजेस्ट कर रहा है कि आप इनमें से कौन से टेक्स्ट को रखना चाहते हैं। अगर चेंज करना चाहते हैं तो आप चेंज करें, नहीं करना चाहते हैं तो इग्नोर कर सकते हैं। तो आप यहाँ से इग्नोर वंस पे क्लिक करेंगे, स्पेल चेक कंप्लीट हो जाएगा। अब उसके नीचे यह रेड साइन नहीं आएगा क्योंकि हमने स्पेलिंग चेक कर लिया। फिर से दूसरे नाम को सेलेक्ट करेंगे, स्पेलिंग एंड ग्रामर पे जाएंगे, यहाँ से टेक्स्ट के लैंग्वेज के फॉर्मेट को सेलेक्ट करेंगे। फिर उसके बाद उससे रिलेटेड यहाँ पे सजेस्ट करेगा कौन सा रखना चाहते हैं, चेंज करना है, नहीं करना है। नहीं करना है तो आप इग्नोर वंस पे क्लिक कर देंगे। अब ये जो बॉक्स आएगा यहाँ पे ओके कर देंगे। उसके भी नीचे से अब ये रेड का जो लाइन आ रहा था वह हट जाएगा। इस तरह से आप अपने स्पेलिंग एंड ग्रामर को ठीक कर सकते हैं, स्पेलिंग को चेक कर सकते हैं। अगला ऑप्शन लैंग्वेज का है। लैंग्वेज विकल्प की मदद से आप अलग अलग कंट्री के लैंग्वेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं लैंग्वेज का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि लैंग्वेज विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं या इससे क्या होता है। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को मेनू बार के टूल्स विकल्प पे लेकर आएँ। उसके बाद लैंग्वेज पे जाएँ। यहाँ पे अलग अलग देखें ऑप्शंस आ रहे हैं। पहला ऑप्शन फॉर सिलेक्शन का है। इसमें आपको मोर पे क्लिक करना है। जैसे मोर पे क्लिक करेंगे यहाँ पे एक बॉक्स आ जाएगा। उसके बाद यहाँ लैंग्वेज से आप अलग अलग प्रकार की भाषा यानी लैंग्वेज को सेलेक्ट कर सकते हैं, आपको जो भी रखना है, और उसे ओके कर सकते हैं। उसके बाद आप टाइप करेंगे तो वह उस भाषा में टाइप होगा। यहाँ से आप डिफाइन कर सकते हैं कि पैराग्राफ के लिए रखना है या किसके लिए रखना है। अगर आपको पैराग्राफ के लिए रखना है तो आप पैराग्राफ के लिए इंग्लिश लैंग्वेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से चेंज करना चाहते हैं चेंज भी कर सकते हैं आप यहाँ से। मान लीजिए हमने सेलेक्ट कर लिया यहाँ पे एक नाम को। उसके बाद हम टूल्स पे गए, लैंग्वेज को सेलेक्ट किया हमने, फॉर सिलेक्शन या फॉर ऑल टेक्स्ट पे गए और यहाँ पे हमने किया नन, do not check. अब इस नाम को ये चेक नहीं करेगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से अब हम टूल्स पे जाएंगे, लैंग्वेज पे जाएंगे, फॉर पैराग्राफ या फॉर ऑल टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे, इंग्लिश यूएस वाले लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेंगे। अब देखें सभी नामों के नीचे रेड लाइन या चिन्ह बन के आ गया। लैंग्वेज पे गए हम, यहाँ से थीजर्स विकल्प को सेलेक्ट कर लिया हमने। अब हम यहाँ पे लैंग्वेज को सेलेक्ट करेंगे, जो भी लैंग्वेज रखना है, इंग्लिश का जो भी, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, जो भी आपको फॉर्मेट रखना है आप यहाँ से उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। करंट वर्ड को रिप्लेस कर सकते हैं आप।
किसी और नाम के साथ। उसके लिए आपको यहाँ पे रिप्लेस विथ में नाम टाइप करना होगा और रिप्लेस करना होगा। तो इस तरह इस तरह से आप उस नाम को रिप्लेस कर सकते हैं लैंग्वेज विकल्प के द्वारा। फिर आप यहाँ पे मोर डिक्शनरी ऑनलाइन जाएँगे अगर इंटरनेट है तो उसके द्वारा आप लैंग्वेज को और भी चेंजेस कर सकते हैं, जो भी चीज़ चेंजेस करने हैं यहाँ से। या बाकी के लैंग्वेज को भी यूज़ कर सकते हैं इंटरनेट कनेक्ट करके। तो इस तरह से आप लैंग्वेज विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन लाइन नंबरिंग का है। क्या आप बता सकते हैं लाइन नंबरिंग से क्या होता है? लाइन नंबरिंग की मदद से लिए हुए पैराग्राफ अथवा लाइंस को नंबर अनुसार देख सकते हैं। आइए अब वीडियो की मदद से सीखते हैं लाइन नंबरिंग का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि लाइन नंबरिंग विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी मेनू बार के विकल्प पे जाएं, टूल्स ऑप्शन पे क्लिक करें। यहाँ पे एक बॉक्स आएगा, अब यहाँ पे लाइन नंबरिंग को सेलेक्ट करें। एक बॉक्स आएगा, इस बॉक्स के अंदर आपको शो नंबरिंग पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे सही का निशान आ जाएगा। यहाँ पे व्यू के अंदर अलग अलग ऑप्शन आएंगे। कैरेक्टर स्टाइल पहला ऑप्शन है, इसके अंदर आप उसके कैरेक्टर के स्टाइल को सेलेक्ट कर सकते हैं। बहुत सारे प्रकार के हैं इसके अंदर देखें। हमने यहाँ से लाइन नंबरिंग को सेलेक्ट किया, उसका फॉर्मेट भी दे रहा है यहाँ पे। फॉर्मेट के अंदर भी बहुत सारे अलग अलग प्रकार के लाइन नंबरिंग के फॉर्मेट मौजूद हैं यहाँ पे। कहाँ पे रखना चाहते हैं पोजीशन उसका, लेफ्ट में, राइट में, कहाँ पे, इनर आउटर, जहाँ भी रखना है उसको सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से। कितना स्पेस होना चाहिए आप उसके स्पेस को बढ़ा सकते हैं यहाँ से या फिर कम कर सकते हैं। हर एक लाइन के इंटरवल भी दे सकते हैं। जो भी चेंजेस करने हैं आप यहाँ से कर सकते हैं और फिर आपको ओके करना होता है। यहाँ पे देखें ये लाइन नंबरिंग का फॉर्मेट आ गया। हर एक लाइन के पहले नंबर आ जाएगा जहाँ भी स्टेट स्टार्ट होगा। जब भी आप एंटर करेंगे एक नया नंबर आ जाएगा लाइन का। जब भी आप एंटर बटन प्रेस करेंगे एक नया लाइन का नंबर आ जाएगा।
फिर दोबारा से हम टूल्स पे जाएँगे, क्लिक करेंगे यहाँ पे, उसके बाद लाइन नंबरिंग पे क्लिक करेंगे। अब काउंट के अंदर से ब्लैंक लाइंस को सेलेक्ट कर लेंगे और फिर ओके कर देंगे। अब देखिए सारे जो नंबर्स आ रहे थे लाइंस के, वह ब्लैंक हो गए। फिर से अब हम कुछ टेक्स्ट टाइप करेंगे। एंटर बटन प्रेस किया हमने, अब नेक्स्ट लाइन में नंबर नहीं आया। जब हम टेक्स्ट टाइप करेंगे तो ऑटोमेटिक वो नंबर आ जाएगा, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। एंटर बटन दबाया, लाइन का नंबर नहीं आया। टाइप करते तो नंबर आ जाता। फिर दोबारा से हम टूल्स पे जाएँगे, क्लिक करेंगे यहाँ पे, लाइन और नंबरिंग को सेलेक्ट करेंगे और फिर ब्लैंक लाइंस को यहाँ पे टिक कर क्लिक कर देंगे तो सही का निशान आ जाएगा। अब देखिए ऑटोमेटिक नंबर्स आ गए, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरह से आप लाइन नंबरिंग विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। क्योंकि आज की कक्षा यहीं पर समाप्त होती है, आप सभी राइटर की फाइल को क्लोज करें और अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज की क्लास में आपने टेबल और टूल मेनू के बारे में सीखा, रो और कॉलम को कैसे इंसर्ट करते हैं अथवा डिलीट करते हैं, मर्ज सेल क्या होता है, इसका उपयोग क्यों करते हैं, स्प्लिट सेल का उपयोग क्यों करते हैं, auto fit, convert, formula, properties और लाइन नंबरिंग के बारे में सीखा।